हलो दोस्तों मैं प्रशान आप सभी का अपने योटूब चैनल एक वीटीटीटी में स्वागत करता हूँ तो आज हम इस वीडियो में बात करें जा रहे हैं कि ट्वेडिंग करने का सही तरीका क्या है आप में से मैक्समूम लोग ट्वेडिंग जरूर करते होंगे लेकिन आप में से बहुत कम लोग ट्वेडिंग करने का सही तरीका जानते हैं वो सही तरीके से ट्वेडिंग करते हैं एज आप में से मैक्समूम लोगों को नुकसान इसी का अवन्स होता है क्योंकि आप सही तरीके से एक systematic तरीके से trading नहीं करते हैं और इसी के बारे में हम इस वीडियो में discuss करने जा रहे हैं तो अगर आप beginners है या फिर पहले से trading क्यों ना कर रहे हो ये वीडियो आप दोनों के लिए काफी crucial वहने वाला है इसलिए आप सब लोग इस वीडियो में लाश तक बने रहे और अगर अभी तक आपने मार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जबा दिजे ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अप्लोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और ऐताओ पर आगे हैं और देक सकते हैं और शाइरेक का 15 मिल टाइंट से आप इंस्तार में कर सकत हैं कोई भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं क्योंकि हमारा प्रेडियो डियो आपको Hindi subscribe करने का सही तरीका सीखना वहां पर आपको कुछ steps follow करने और उस steps को हमेशा follow करना है सबसे पहले जब भी आप चार्ट open कर रहे हैं तो कोई भी trading setup लेने से पहले आपको ऐसा ही चार्ट उठा के कहीं से बाई कहीं से पहले आपको सबसे पहले आपको एक सपोर्ट लेवल अइदपट करना उस्के बदेखा करना आपको maket o pen होने से पहले मांके gioze होने के बाद फाइंड सकते हैं दूसरा point जो सारे लोग ignore कर देते हैं वह आपका risk reward ratio हमेशा आपको check करना है कि यहां पर risk कितना है और reward कितना है यानि हमारा target price कितना है और हमारा stop loss कितना है वो दोनों हमारे favor में होना चाहिए तभी हम tweet लेंगे अगर risk reward हमारे favor में नहीं है तो चाहिए कोई भी कितना भी powerful strategy कि होना कितना भी static strategy कि होना उसको हम यहां पर avoid करना prefer करेंगे उसके basis पर हम trade नहीं लेंगे तीसरा point यहां पर आपको काफी patience के साथ wait करने की जरूरत है यानि आपको यहां पर काफी patience रखना कभी भी जल्दबाजी नहीं करना नहीं मार्केट में entry लेने का नहीं मार्केट से exit करने का और जो हमने trading setup तयार किया काफी सोच समझ के उसमें जल्दी हमें modifications भी नहीं करना सिर्फ हम stop loss को 12 कर सकते हैं वांकि कोई changes हमें नहीं करना जल्दी हम target में भी change changes नहीं करेंगे तो यह तीन पॉइंट को आपको फॉलो करना इस तीन पॉइंट को फॉलो करते हुए आप सही तरीके से एक सिस्टमाटिक तरीके से अपना trading setup तयार कर सकते हैं तो चली देखते हैं कि यह तीन steps को follow करते हुए कैसे हम सही तरीके से systematic तरीके से trade initiate करेंगे तो सबसे पहले एक और चीज आपको बताना चाहूंगा कि यह beginners के लिए भी बहुत ज़्यादा helpful है यहां पर हम ज़्यादा complications के उपर नहीं जा रहें आगे हम और भी detail video बनाएंगे जहां पर हम थोड़े complications पर आएंगे लेकिन यहां पर जो हम trading strategy form करेंगे उसमें OHLC पर ज्यादा focus करेंगे OHLC डैट मेंस to open high low close अब यह जो चार point है यह चार point भी हमाई लिए क्या बन जाता है कभी हमाई लिए यह support के रूप में काम करेंगा कभी हमाई लिए यह आपका resistance के रूप में काम करेंगा तो अभी हम इस पर ज्यादा focus करेंगे क्योंकि यह जो information हमें मिलता है यह हमें candle से information मिलता है चार्ट से information मिलता है और इसके basis पर अगर हम support या ड्यादा करते हैं तो वह काफी हद तक सटीक सावित हो सकता है तो चलिए सबसे पहले हम इसके basis पर सपोर्ट और रिष्टेंस लेवल ऐडेंटिफाई कर सकते हैं या नहीं तो अगर आपको और कोई रहा है तो यहां पर हमने ओए चल्से वाला यूज किया और यहां पर हमारे लिए क्या काम किया support के रूप में काम किया है at the same time यहां पर जो आपका लोग बना था वो लो हमारे लिए क्या काम कर रहा है वो लो हमारे लिए support के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है मतलब यहाँ पे हमारा जो first point था support and resistance वो यहाँ पे हमें आसानी से मिल गया है अब हम इसके basis पे आगे अपना trading positions initiate कर सकते हैं अगर यह resistance line को break करके उपर निकलता है तो यहाँ पे हम buyers में strength देखेंगे उसके बाद buy सारी की तरफ positions initiate कर सकते हैं अगर यह support को break करके नीचे जाता है और sellers में strength देखता है तो यहाँ पे हम sell सारी की तरफ positions initiate कर सकते हैं और उसके बाद देखें लगबग इस पूरे दिन price आपका इसी candle के बीच में move करता हुआ रहा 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 यानि पूरे दिन लगबग आपका inside bar pattern का formation किया यानि कोई भी candle इस candle के high या फिर low को break नहीं किया है और जब भी ऐसा situation हो तो हमें generally trading avoid करना यह भी चाहिए आपको समझ लेना है जब भी पहला कोई candle big candle हो और पहले एक देर घंटे तक देखेंगे कि candle अगर उसके अंदर ही form होता हुआ दिख रहा तो उस दिन यहाँ पर हम trading avoid करेंगे तो हम इस दिन trading नहीं लेंगे उसके बाद next trading sessions क्या हुआ market slightly gap up open हुआ लेकिन इस candle के अंदर ही open हुआ और इसको breaker की उपर निकला है तो जैसे breaker की उपर निकला और buyers में होगा इस candle का lowest point होगा वो मेरा SL के रूप में काम करता हुआ दिखेगा तो देख सकते हैं यह हमारा SL बन जाएगा दूसरे conditions में और पहले conditions में काफ़ी छोटा सा SL बन वाया तो दूनों conditions में जितना SL है at least हम उतने target price के लिए आसानी से जाएंगे या फिर उससे ज्यादा target price के लिए भी जाएंगे यहां पर देखिए price आपका उपर गया या फिर आप यहां पर previous swing high या फिर swing low के basis पर भी target price set कर सकते हैं या नि तो psychological level भी आप यहां पर set कर सकते हैं तो यहां पर देखिए price आपका all the way उपर साइड की तरफ गया और यहां पर green candle with long tail at the top यह हमें दिखा दिया कि जो buyers हैं उनमें हमें यहां पर क्या देखने को मिल रहा है उनमें यहां पर हमें कमजोरी देखने को मिल रहा है अब यहां में क्या denote कर रहा है कि यहां यहां पर हमें by positions को close करना है तो जो भी हमने by positions initiate किया है वहां से हम क्या करें है वह आसे हम exit हो जाएंगे बाहर निकल जाएंगे अब उसके बाद हम यहां पर क्या करेंगे हम अपने by position इसे exit हो रोफिट बुक कर लिये अब देखिए अगर हम इसको भी stop loss की रूप में रखते तो भी हमारा जो risk reward था वो हमारे favor में काफी हद तक था और exact entry point हमारा यही बनता है तो इसके लिए आसे भी risk reward हमारे favor में था तो हम आसानी से trade setup यहां पर ले सकते थे अब उसकी बाद क्या हुआ price आपका नीचे गिरना start किया है अब हमारे लिए previous day का जो high है यह बन गया अब यह हमारे लिए एक important और काफी strong resistance लेवल का formation यह कर दिया है तो यहां पर हमारे resistance लेवल का formation हो गया market अभी close नहीं हुआ है ट्वेट करें यह market closing का price यहां से नीचे गिरा अब हमारे सामने कोई trading setup नहीं है अब यहां पर कोई trade नहीं लेंगे एक ही ट्वेट बनता जो कि यहां से यहां तक हमने trading कर लिया है अब ultimately price आपका closing यहां पर दिया है तो यह आपका price closing हुआ है लेकिन at the same time यह आपका काफी हद तक एक support लेवल का भी formation किया immediate support level यह है इसके बाद आपका यह support level के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा यह जो resistance level था यह हमारा वापस से support के रूप में काम करेगा तो हमारे सामने दो support level है लेकि immediate support level जो closing basis पर जहां पर दिया वो बनता हुआ दिख रहा उसके बाद क्या हुआ price आपका gap down open हुआ है तियानि आप हम trade कब लेंगे आइदर यह support level को break करके उपर निकलेगा तब यानि तो support level को touch करके वापस से नीचे आएगा यह रिवर्सल दिखाएगा तब हम trade लेंगे यही दो conditions में trade लेंगे उससे पहले हम trade नहीं लेंगे आप यहाँ पर price आपका नीचे open हुआ है इस low को हम यहाँ पर mark कर लेंगे और अब यह जो लूँआ है मेरा support के रूप में काम करता हुआ अब यह support है वो किसमें convert हो गया हमारे लिए resistance में convert हो गया तो हमारे लिए resistance में convert हो गया और यह हमारा support बन गया अब market open होने के बाद हम support लाइन इसको वहापर से में फ्रिस्ट ड्रॉ कर लेते हैं यह हमारा बन गया इस्टेंस लाइन यह हमारा बन गया सब्वें अब इहां से प्रैशंब का ऊपर जाना स्टाट के यहां पर यहां कुछ करेंगे नि क्योंकि यह ए केंडल करेंगे और उसके बाद हमारा जो यह लेबल है यह लेकल उसलियां से अगर हम देखें तो तो SL हमारा यहाँ पर बनेगा काफी छोटा सा और target price इससे at least हमें double दिखता हुआ clear cut दिख रहा है तो यहाँ पर हम इस target price के definitely जाते, target price हिटने हुआ लेकिन यहाँ पर हमें definitely अच्छा कासा profit मिलता हुआ दिखेगा क्योंकि जिस level पर हमने sell किया उससे काफी नीचे यह closing दिया है तो इस तरीके से आप आसानी से अपना trading setup तयार कर सकते हैं, इस तरीके से आप trade कर सकते हैं यह एक simple method है और systematic तरीका है जिसमें हम कुछ steps का follow करते हुए यह trading setup ले सकते हैं इसकी बाद यह level अभी तक हमारे लिए resistance के रूप में ही काम कर रहा है और यह जो level है यह अभी तक हमारे लिए support के रूप में ही काम करता हुआ दिख रहा फिर अगले दिन जो market open हुआ है इन्ही दोनों के बीच में market open हुआ है यह नि वापस से हमारा यह resistance level और support level activate हो गया है price आपका gap open हुआ है इस line को touch किया इस resistance line को touch किया लेकिन उसको break नहीं कर पाया price नीचे गिवना start कर दिया तो हम इस level के आसपास वापस से sell side की तरफ interview लेंगे यह जो point होगा कि मेरा SL के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा वापस से यह जो support level है यही हमारा target price बनेगा तो देख सकते है SL छोटा सा है और target price काफे बेग है यानि जो risk reward है आर आर जिसको हम short में बोल देते हैं वो काफी हद तक हमारे favor में ही दिख रहा है यानि यहाँ पे भी हम next day इस trade से हम profit बना सकते हैं तो इस तरीके से आप support resistance line को डुआ करते हुए risk reward को देखते हुए और patience के साथ आप यहाँ पर trading setup तयार कर सकते हैं अब देखिए कि last trading session closing आपका इसी के आसपास दिया है अब उससे पहले यहाँ पर क्या form के एक range bond move हमें देखने को मिला है जिसमें highest point यह है और lowest point यह है और आपको एक और चाहीं ध्यान रखना है कि जब भी market में आपको range bond move देखने को मिले उस time पे हम open high low पे ज़्यादा focus नहीं करेंगे OSLC पे ज़्यादा focus नहीं करेंगे उस particular range पे focus करेंगे क्योंकि वह हमें ज़्यादा early hint or indications देगा ज़्यादा early sign देगा buy और sell करनेगा तो यहाँ पर अच्छा कासा एक range के बीच मार्केट move करता हो दिखा लगबग 2 hour से ज़्यादा इस range के करेंगे और इस चैन्स ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो यहाँ पर हम बाइस तरफ जाना प्रेफर करेंगे उसकी बाद देखिए प्राइस क्या किया सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आए यहीं पर हम सेलसाइट की तरफ पोजिशन से इनिशेट करें यह पॉइंट मेरा SL के रूप में रख सकते हैं प्राइस आपका नीचे गया अच्छा कासा नीचे दिखाया है और टागेट पैस के बेगर हम बात करें तो एट लिस्ट यहाँ पर हम टेकनिकल एनालिसिस अच्छे से सीखना है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस और टेकनिकल एनालिसिस में सारा डिसिजिएंस आपको खुद से लेना किसी और पर डिपेंडेंट होने की ज़रुवत नहीं है उसके लिए हमने एक कोर्स डिजाइन किया है उसके लिए आपका हमा पर फिर्चर ऑप्संस में भी ट्वेडिंग डिसिजिएंस ले सकते हैं और स्टॉप मार्केट में भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक हमने कोर्स डिजाइन किया है तो कोर्स को ज़रूर देखिए जो भी पसंद आता हूँ आप उसको इन्रोल कर सकते हैं कुछ डाउ दिख जाएगा अब हम देखेंगे कि अगली दिन प्राइस कहां पर अगर प्राइस इसके ऊपर उपन होता तो सपोर्ट की रूप में काम करेगा अगर इसके नीची ऊपन होता है तो यही सपोर्ट आपका किसमें कनवर्ट हो जाएगा वेस्टेंस के रूप में कनवर्ट ह हो जाएगा तो अभी हम पहले से प्री प्लांट होगे कुछ नहीं डिसाइड कर सकते हैं आपका सपोर्ट और रिस्टेंस दोनों के रूप में काम करता हुआ दिख सकता लेकिन जो आपन हुआ इसी करीब आपन हुआ प्राइस फिर ऊपर निकल गया जैसे ऊपर निकला है यह तरीके से यह दोनों टागेट पर हमारा असानी से कर देगा तो इस तरीके से हम क्या करेंगे सिर्फ हम यहां पर काफी हगत तक ओएच लसी को यूज किया और जब भी मार्केट आपका एक रेंज में मुव किया है तो उस रेंज के हाई और लो को हमने मार्क किया तो बस करते हैं यह concept आपको समझ में आ गया होगा इससे भी लेटर कुछ भी डाउट यह कन्फीजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं वहाँ पर आपको प्रॉपर एंसर किया जाएगा सो देट सॉल फेंड्स मिलते हैं नेक्ट वीडियो में जैहिंद